ऑलराइट फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में हम लोग Ctet science का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे, जिसमें जिसको सीटेट ने एक नाम दिया है सिलेबस में, हाउ डू थिंग्स वर्क। ठीक है, और इसमें से दो या तीन क्वेश्चन रेगुलरली जो है सीटेट पूछ लेता है, क्योंकि इसमें जो है एनसीईआरटी और सीबीएसई का जो पूरा सिलेबस है उसको मिला के सीटेट ने एक टॉपिक बनाया है और इसमें छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं जिसको अगर आप अच्छे से कर लेते हैं और कॉन्सेप्चुअली अगर आप उसको पढ़ लेते हैं तो दो या तीन क्वेश्चन आपके पक्के हो जाते हैं Ctet science में। कई बार जो है पेडागॉजी में से भी इसके एक्टिविटीज के क्वेश्चन आ जाते हैं, तो इसलिए चैप्टर थोड़ा लेंदी है, लेकिन जो छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं इसमें कई टॉपिक्स आपके कवर हो जाते हैं। और कहां से लेकर सिक्स स्टैंडर्ड से लेकर टेंथ स्टैंडर्ड तक आपका जो है टॉपिक्स कवर हो जाता है। जैसे लाइट हो गया, और इसके बाद जो है ह्यूमन आई हो गया, लेंस हो गया, ये जो टेंथ स्टैंडर्ड के टॉपिक हैं वो भी आपका इसमें कवर हो जाता है। तो वीडियो जो है दो पार्ट में आएगा, आज हम लोग आधा करेंगे और इसके बाद जो है आधा नेक्स्ट वीडियो में आएगा। और अगर आप हमारे नए चैनल पर, अब अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपका कोई फ्रेंड सीटेट की तैयारी करे तो उसके साथ शेयर कीजिए। और अगर आपको कोई डाउट है, कुछ टॉपिक्स पे अगर आपको डिफिकल्टी जा रही है, तो ऑन डिमांड, आपके डिमांड पर मैं उस टॉपिक पर जो है एकदम डेडिकेटेड वीडियो, डिटेल्ड वीडियो मैं बनाऊंगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा जो देखो हाउ डू थिंग्स वर्क, तो चीजें काम कैसे करती हैं, छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं इसमें। तो पहले ये क्वेश्चन देखिए आपके बुक में जो दिया हुआ है, आपके स्क्रीन पर ये जो क्वेश्चन हुआ है, क्वेश्चन है two bodies of masses m1 and m2 have equal kinetic energies. If p1 and p2 are their respective momentum, then ratio p1 is to p2 is equal to. अब ये सीटेट में आया हुआ क्वेश्चन है और बहुत ही आसान तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हो और बहुत ही बेहतरीन ढंग से जो है इसका जो है 30 सेकंड के अंदर इसका आंसर आ जाता है और आप दूसरे क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत लेंदी क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन देखिए क्या दिया हुआ है, A feather weighing 5 gram and a nail weighing 10 gram have the same kinetic energy. Which of the following statement is true about the momentum of two bodies? ठीक है, तो कौन सा चार स्टेटमेंट दिया हुआ है और इसमें से कौन सा सही है। तो इसका जो आंसर होगा the heavier body will have higher momentum, यही इसका आंसर होगा। ठीक है, एंड uh, लेकिन कैसे होगा उसके बारे में, इस कॉन्सेप्ट क्या है इसके पीछे, ये हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जो इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं वो है वर्क। तो सबसे पहले हम लोग क्या पढ़ेंगे, वर्क हम लोग ले लेते हैं।
वर्क जो है एक छोटा सा टॉपिक है और इसमें जो है हम लोग देखते हैं क्या होता है। तो फ्रेंड्स वर्क देखो क्या होता है, जो काम हम अपने लाइफ में करते हैं, ठीक है, अपने रोजमर्रा की जिंदगी में अपनी लाइफ में जो करते हैं वो वर्क की बात नहीं हो रही है। साइंस में, फिजिक्स में वर्क का मतलब दूसरा है, ठीक है, और ये जो है बहुत ही अलग होता है हमारे रियल लाइफ के वर्क से, ठीक है। तो इसमें जो है वर्क और एनर्जी, ठीक है, दोनों ये नाम अलग अलग हैं, लेकिन फिजिक्स में दोनों ही सेम है, क्योंकि इनका यूनिट भी सेम होता है और डायमेंशन भी सेम होता है। ऐसा कई बार क्वेश्चन देखा है मैंने कि क्वेश्चन में पूछ लिया है what is the unit of this energy, तो उस एनर्जी का फॉर्मूला पता नहीं तो बच्चे जो है उसका यूनिट नहीं लिख पाते। लेकिन आप एक चीज याद रखना, कोई भी एनर्जी हो उसका यूनिट वर्क का ही होगा, और वर्क का यूनिट क्या होगा, जूल होगा, या फिर और भी एक दो यूनिट है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं वर्क होता क्या है। तो जो साइंस में जो वर्क को डिफाइन किया गया है अच्छे से, वो वर्क होता है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। अब देखो ये वर्क जो है ना स्केलर क्वांटिटी है, ये क्या है, स्केलर क्वांटिटी है, और ये फोर्स वेक्टर होता है, फोर्स में डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड दोनों होता है, डिस्प्लेसमेंट भी क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो ये दोनों वेक्टर मिलके एक स्केलर क्वांटिटी बनाते हैं जिसको हम लोग वर्क कहते हैं। वर्क में कोई डायरेक्शन नहीं होता, ठीक है। अब इसका जो है अगर मैं एफ से फोर्स लिख देता हूं और डी से डिस्प्लेसमेंट लिख देता हूं तो ये हमारा वर्क का शॉर्ट फॉर्म में फॉर्मूला हो गया। लेकिन ये पूरा क्लियर जो है फॉर्मूला नहीं है, इसमें एक और चीज आता है कॉस थीटा। ये जो है करेक्ट डेफिनेशन आपका हो गया, करेक्ट मैथमेटिकल स्टेटमेंट हो गया वर्क का। वर्क में क्या होगा, F dot D cos theta, ठीक है। वहां पर थीटा क्या है, को कॉस आपने पढ़ा होगा टेंथ स्टैंडर्ड में, कॉस जो है बेसिकली ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, और थीटा क्या है, एंगल। अब ये एंगल देखो, एंगल हमेशा दो लाइन के बीच में होता है, तो ये दो लाइन कौन सी होंगी, तो सपोज मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। जैसे मान लो एक ब्लॉक है, ठीक है, एक ब्लॉक है, उस पर जो है फोर्स ऐसे लग रहा है, ये फोर्स है, और ब्लॉक ऐसे जा रहा है, मतलब डिस्प्लेसमेंट ऐसे हो रहा है। आपने देखा होगा छोटा बच्चा जो गाड़ी को खींचते हुए लेके जाता है, गाड़ी को खींचते हुए लेके जाता है, ठीक है, तो उसका रस्सी थोड़ा ऊपर की तरफ होता है, राइट। लेकिन जो है गाड़ी जो है जमीन पर चल रही थी सीधी, तो ये गाड़ी ऐसे चल रही है, लेकिन बच्चा फोर्स ऐसे लगा रहा है, रस्सी ऐसे खींच रहा है, ठीक है। तो देखो ये फोर्स और ये डिस्प्लेसमेंट, इन दोनों के बीच का जो एंगल होगा वही हमारा थीटा होगा।
और F dot D cos theta, ठीक है। और कॉस का वैल्यू देखो, कॉस जो है, जो जो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो है, कॉस जीरो डिग्री होता है वन और कॉस नाइन्टी होता है जीरो, ठीक है। और इसके बाद कॉस 180 माइनस वन, ये ती, तीन चीज याद कर, याद करके रखना है। अब जैसे देखो यहाँ पर, तो अगर मान लो किसी बॉडी पर फोर्स लग रहा है, ठीक है, और बॉडी भी उसी डायरेक्शन में जा रहा है। जैसे मान लो कि अगर मैं इस फोर्स को हटा देता हूं, इसको मैं हटा देता हूं यहां से, अगर मान लो कोई ऐसे खींच रहा है गाड़ी को और गाड़ी भी ऐसे जा रही है, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट, मतलब आप डिस्प्लेसमेंट का मैं डी लिखता हूं, हालांकि डिस्प्लेसमेंट का सिंबल बहुत सारे जगह पर आपको एस मिलेगा, लेकिन मैं यहां पर जो है डी लिख देता हूं। तो ये डिस्प्लेसमेंट, तो फोर्स और डिस्प्लेसमेंट के बीच में एंगल क्या है, फोर्स भी इधर लग रहा है, गाड़ी भी इधर जा रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि दोनों के बीच में एंगल जीरो है, और जीरो एंगल होगा तो कॉस जीरो क्या होगा, वन होगा। तो ऐसे केस में वर्क जो है होगा, और वर्क जो होगा वो जो है आपका पॉजिटिव होगा, ठीक है। और दूसरा केस देखते हैं कि मान लो कोई फोर्स ऐसे लगा रहा है, ये फोर्स, और इसका जो डिस्प्लेसमेंट जो है उसके 90 डिग्री पर हो रहा है ऊपर की तरफ, तो इसका मतलब क्या हुआ, अब देखो नेचर का एक रूल है, फोर्स जिधर लगेगा ऑब्जेक्ट भी उधर ही जाएगा, उसी तरफ जाता है, ठीक है, जिस तरफ फोर्स या फोर्स का कंपोनेंट काम करता है। अब जस्ट इमेजिन करो ये चीज पॉसिबल है क्या कि जो फोर्स इधर लग रहा है उस फोर्स की वजह से डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ हो रहा होगा, ये पॉसिबल नहीं है नेचर में, बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो इसलिए जो है कॉस 90 जीरो होता है, दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री बन रहा है, ऐसे में हम बोलेंगे there is no work, work कितना हुआ जीरो, तो वर्क जो है यहां पर क्या हो जाएगा जीरो, ठीक है। अब एक तीसरा केस लेते हैं, मान लो कोई फोर्स इस तरफ लगा रहा है और ये गाड़ी इस तरफ जा रही है, गाड़ी इस तरफ जा रही है, ऐसे केस में एंगल क्या हो गया, एक लाइन इस तरफ एक लाइन इस तरफ, एंगल हो गया 180 डिग्री, और कॉस 180 कितना होता है माइनस वन। तो जब आप मल्टीप्लाई करो, मान लो दो न्यूटन फोर्स है और ये आपका जो है डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट कितना हो रहा है, ये जो है मान लो दो जूल दो मीटर हो रहा है, तो टू इंटू टू फोर और ये माइनस वन, क्योंकि यहाँ फॉर्मूला क्या है कॉस थीटा, तो ये आपका क्या हो जाएगा माइनस वन, तो ये हो जाएगा आपका माइनस फोर, मतलब यहां पर नेगेटिव भी आ जाएगा। तो कहने का मतलब है कि वर्क पॉजिटिव भी होता है नेगेटिव भी होता है और जीरो भी होता है। तो ये चीज हमें याद रखना है, एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, work is positive, zero, negative, all of the above. तो all of the above is the correct answer. ठीक है, तो ये हमारा वर्क के बारे में हो गया। अब क्या होता है, जब भी हम कोई नया चीज पढ़ते हैं तो उसका जो नया क्वांटिटी पढ़ता है उसके बारे में हमें यूनिट पता कर लेना चाहिए। तो वर्क का जो यूनिट है वो जूल है, ठीक है, ये एसआई यूनिट है जूल। और इसके बाद जो है एक दूसरा यूनिट है सीजीएस, सीजीएस में अर्ग होता है, ठीक है। अब इसके बाद अगर आप ध्यान से देखो तो इस फॉर्मूला के बेसिस पर भी हम एक और यूनिट बना सकते हैं। अब जैसे देखो कॉस थीटा क्या है, कॉस थीटा है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, इसका कोई यूनिट नहीं होता है इसमें, ये जो है because it is the ratio of same quantity, तो इसका कोई यूनिट नहीं है, तो इसलिए जो है ये तो बाहर हो गया यूनिट के लिए। अब फोर्स, फोर्स का यूनिट क्या होगा, न्यूटन, ओके, और इसका क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट है, तो डिस्प्लेसमेंट हम लोग मीटर मेजर करते हैं, तो ये मीटर, न्यूटन मीटर क्या हो गया आपका, एक और यूनिट हो गया। एग्जाम इस पर क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। देखो क्योंकि एक जूल हो गया, एक न्यूटन मीटर, एक अर्ग, एक और मैं बताता हूं आपको दूसरा। जैसे देखो अगर मैं डिटेल में लिखूं फोर्स को, सॉरी वर्क को, तो ये force into displacement, cos theta का कोई यूनिट नहीं होता है। तो अब यहां पर देखो, अब फोर्स को हम लोग लिख सकते हैं मास इंटू एक्सेलरेशन, और डिस्प्लेसमेंट को हम लोग लिख सकते हैं डिस्प्लेसमेंट रहने दो। अब मास का जो यूनिट क्या होगा, मास मतलब केजी, और एक्सेलरेशन का metre per second square, metre per second square, और यहां पर डिस्प्लेसमेंट का मीटर। तो ये देखो पूरा क्या हो जाएगा, KG metre square per second square. एक और यूनिट हो गया वर्क का। तो ऐसे जो है हमारे पास कई तरह के यूनिट बेसिकली आप कह सकते हैं कि यूनिट होते हैं। जैसे ये एक, एक दो और एक तीन, ठीक है। ये जो है ना, इसको हम लोग जो है टॉर्क का यूनिट भी कहते हैं। टॉर्क का फॉर्मूला क्या है, आर क्रॉस एफ, तो आर डिस्टेंस एफ फोर्स है, तो ये न्यूटन मीटर, तो ये टॉर्क का भी है। तो वर्क जो है, जब कोई चीज लीनियर मोशन परफॉर्म कर रहा है, वर्क वहां पर फोर्स डिस्प्लेसमेंट देखते हैं। अगर लेकिन कोई चीज अगर रोटेट करने लगे, जैसे फैन हो गया, गाड़ी का टायर हो गया, तो ऐसे केस में ये क्या हो जाएगा, टॉर्क का जो टॉर्क वहां पर प्रोड्यूस होता है और उसका यूनिट हम लोग लिखते हैं न्यूटन मीटर। तो ये वर्क हो गया। और इसके बाद जो है आप जो है इतना काफी है वर्क में, इतना कर लिया आपने तो आपको समझो कि पूरा टॉपिक आपका कवर हो गया वर्क का। तो चलिए अभी चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या होगा वो देखते हैं।
अब ये याद रखना है, ठीक है, कि वर्क का यूनिट क्या है, क्योंकि यूनिट पर क्वेश्चन आया हुआ है। अगर आप सीटेट अगस्त 2023 का पेपर देखोगे तो वहां पर यूनिट से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा जिसमें थोड़ा कंफ्यूजन होता है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए थे इसमें, तो इसलिए हमें यूनिट, हमको इस चीजों को याद रखना है। अब देखो हम लोग बात करते हैं एनर्जी की, ठीक है। एनर्जी जो है बेसिकली वर्क ही है, work is energy, energy is work. Basically ability to, ability to do work. What is energy? Energy is ability to do, कार्य करने की क्षमता को हम लोग क्या कहते हैं, एनर्जी, कितनी क्षमता है, ठीक है। लेकिन ऐसा कोई फिक्स फॉर्मूला नहीं है एनर्जी का, एनर्जी का कोई जो है डिफाइंड फॉर्मूला नहीं है पूरे फिजिक्स में, पूरे साइंस में। जहां पर भी हमें एनर्जी पता करना होता है वहां पर हम वर्क पता करते हैं, जो वर्क आता है उसी को कह देते हैं कि एनर्जी, बिकॉज हमें पता है work is energy, energy is work. तो अब देखते हैं, अब एनर्जी जो है दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है पोटेंशियल एनर्जी और दूसरा होता है काइनेटिक एनर्जी। वैसे तो एनर्जी के कई फॉर्म हैं, ठीक है, बट मोटा मोटा हम लोग जो हमारे सिलेबस में पढ़ेंगे वो पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी। अब पोटेंशियल एनर्जी क्या है? तो पोटेंशियल एनर्जी बेसिकली जब हम किसी भी चीज का शेप, साइज, लोकेशन या फिर उसका ओरिएंटेशन चेंज करते हैं तो उसके अंदर पोटेंशियल आता है, पोटेंशियल एनर्जी आता है। जैसे धनुष है, धनुष को आपने खींचा तो धनुष का शेप चेंज हो जाएगा, तो उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी आएगा और तीर जो है बहुत दूर तक जाएगा। गुलेल हो गया, गुलेल को आप खींच के उसका क्या काम करते हो, उसका पोटेंशियल एनर्जी बढ़ाते हो। क्यों? क्योंकि ऐसे केस में जो है उसका शेप चेंज, रबड़ होता है, रबड़ का शेप चेंज कर दिया। स्प्रिंग हो गया, स्प्रिंग को आप दबाओगे तो उसके अंदर क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी आएगा। तो जहां पर भी जैसे, जैसे पानी है, पानी जमीन पर है, जमीन पर बाल्टी रखा है तो उसके अंदर उतना पोटेंशियल एनर्जी नहीं होता है, लेकिन अगर उसी पानी को मैं उठा के छत पर रख दूं तो अब जो है उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी आएगा, क्योंकि आपने उसका लोकेशन भी चेंज कर दिया। तो कहीं पर भी जब भी किसी चीज का, अ, position, location, orientation, shape, size हम अगर किसी चीज का चेंज कर देते हैं तो उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी आता है। अब जो पोटेंशियल एनर्जी, मान लो मेरे पास एक ब्लॉक है जमीन पर पड़ा हुआ है और इसको मैंने ऊपर उठाया एच हाइट तक, यहां पर लाया और ये हाइट हो गया एच, तो इसके अंदर जो पोटेंशियल एनर्जी होगा एम जी एच, ठीक है, एम जी एच इसका फॉर्मूला है पोटेंशियल एनर्जी। जब किसी भी ब्लॉक चीज को आप ऊपर हाइट तक लेके जाते हो तो उसके अंदर M G H potential energy आता है, ठीक है। अब देखते हैं, अब अगर आप ध्यान से इसका यूनिट देखो तो ये क्या है, केजी, मास, मास का यूनिट क्या होगा, केजी।
और जी क्या है, स्मॉल जी क्या है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है। ग्रेविटी का एक जो है पैटर्न होता है। पैटर्न क्या होता है कि जैसे जैसे जमीन के ऊपर जाओगे आप, वैसे वैसे क्या होगा, ग्रेविटी कम होती जाएगी, ठीक है। और अगर जमीन के अंदर जाओगे तो भी ग्रेविटी कम हो जाएगी। अगर मैं आपको एक डायग्राम से समझाऊं तो मान लो ये हमारी धरती माता है, ठीक है। अब ये धरती माता के उस सरफेस पे हम रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जी का वैल्यू मैक्सिमम होता है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। अगर आप ऐसे ऊपर जा रहे हो, अंतरिक्ष में चले गए, जी का वैल्यू क्या होता है, बहुत कम हो जाता है। मतलब जैसे जैसे आप जमीन से ऊपर गए, ये जी का वैल्यू कम होता जाएगा। अच्छा, जमीन के अंदर जाओगे तो जमीन के अंदर जाना फिलहाल पॉसिबल नहीं है, क्योंकि जमीन के अंदर बहुत हीट है और इतना हीट है कि हर चीजें वहां पर कोई भी मेटल है मेल्ट होना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो लेकिन जस्ट इमेजिन करते हैं कि अगर कोई चीज जमीन के अंदर जा रही है, ये लो गई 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 गई, सेंटर पहुंच गई, तो सेंटर पर जी का वैल्यू जीरो हो जाएगा। तो अगर आप ध्यान से देखो बिहेवियर, जो ये जी का जो बिहेवियर है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का, कितना स्ट्रेंज है। अगर आप जो है यहां से चले और मान लो आपके हाथ में कोई मशीन है जिससे आप जो है जी मेजर कर रहे हो, acceleration due to gravity measure कर रहे हो, तो आप जैसे जैसे ऊपर आते जाओगे जी बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, यहां पर आके क्या हो जाएगा, मैक्सिमम 9.8। अब जमीन से ऊपर जाओगे तो क्या होगा, जमीन से ऊपर जाओगे तो फिर से कम हो जाएगा। मतलब सेंटर से चले, बढ़ रहा बढ़ रहा बढ़ रहा, सरफेस पे मैक्सिमम, अब फिर से क्या हो गया, कम होना शुरू हो गया। तो ये वही वाला जी है, acceleration due to gravity G, और जो है ये एक्सेलरेशन है एक्चुअली। तो इसका जो यूनिट होगा वो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, और ये हाइट, हाइट को कैसे मेजर करेंगे, मीटर में। तो अब इसको सॉल्व करो, ये केजी और ये metre into metre, metre square और पर सेकेंड स्क्वायर, ये पोटेंशियल एनर्जी हो गया आपका, राइट। अगर आप ध्यान से इस यूनिट को देखो तो अभी इसके पहले ही आप वीडियो पीछे रिवाइंड करके भी देख सकते हो, जो यूनिट वर्क का आया मैंने बताया था वही यूनिट पोटेंशियल एनर्जी का भी है, KG metre square per second square. अगर आप वीडियो पीछे करके देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि यही यूनिट जो है वर्क का भी था, जो हमने लिखा था फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स होता है mass into acceleration, Newton's law, Newton second law, और इसके बाद ये डिस्प्लेसमेंट एस, मैं डिस्प्लेसमेंट को बार बार क्यों लिख रहा हूँ, डी। तो mass KG, acceleration metre per second square और डिस्प्लेसमेंट मीटर, देखो आ गया ना, KG metre square per second square. तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये यूनिट वर्क का है और ये यूनिट पोटेंशियल एनर्जी का है, दोनों यूनिट सेम है, इसीलिए कहा जाता है वर्क ही एनर्जी है और एनर्जी ही वर्क है, ठीक है। और जब आप अगर आप ध्यान से वर्क का अगर फॉर्मूला देखेंगे, यहां पर देखो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, छोटे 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 तौर पे, तो अगर कहीं पर फोर्स लग रहा है, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, तो ही वहां पर वर्क माना जाएगा। अगर आप बैठ के पढ़ाई करते हो, मान लो बैठ के आप पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, तो आपने तीन घंटे पढ़ाई की, तो आपको लगता है आपने बहुत काम किया, लेकिन रियल में साइंस के लैंग्वेज में आपने कोई काम नहीं किया, क्योंकि ना आप पर कोई फोर्स लगा है, ना आप कहीं डिस्प्लेस हुए। तो घर पे जो बहानेबाजी होती है ना कि मम्मी मैंने बहुत पढ़ाई की, मैंने जो बहुत काम किया, चार घंटे से पढ़ रहा हूँ, तो वो काम नहीं होता है साइंस में। साइंस में काम क्या होता है, फोर्स लगना चाहिए और बॉडी डिस्प्लेस होनी चाहिए, तभी वर्क होगा। अगर फोर्स जीरो है तो भी work zero, zero multiply by displacement zero. अगर जो है डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट अगर जीरो है, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट भी नहीं हो रहा है, फोर्स लग रहा है, भले फोर्स लग रहा है लेकिन डिस्प्लेसमेंट नहीं हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट जीरो है तो भी वर्क जीरो है। तो ये चीज समझना है, वर्क क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, और दोनों पॉजिटिव नंबर होने चाहिए तो जो है आपको जो है वर्क मिलेगा। नेगेटिव वर्क नेगेटिव भी होता है, नो डाउट, ठीक है। नेगेटिव एनर्जी हमारे अंदर क्या है, हमारे अंदर जो है नेगेटिव पोटेंशियल एनर्जी है, हम लोग अर्थ पे बाउंड है, अर्थ ने हमको खींच के रखा है, ये नेगेटिव एनर्जी है हमारे अंदर, ठीक है। तो ये पोटेंशियल एनर्जी हो गया। आगे बढ़ते हैं, अब बात कर लेते हैं काइनेटिक एनर्जी की। नेक्स्ट एनर्जी, नेक्स्ट एनर्जी हमारी काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला जो है वो हाफ एम वी स्क्वायर है, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी मतलब गतिज ऊर्जा, मतलब जहां पर पोटेंशियल एनर्जी को हिंदी में स्थितिज ऊर्जा कहते हैं और काइनेटिक एनर्जी को गतिज ऊर्जा कहते हैं। तो काइनेटिक एनर्जी का जो फॉर्मूला है हाफ एम वी स्क्वायर है। काइनेमेटिकल से, काइनेमेटिकल इक्वेशन से इसको आप डिराइव कर सकते हो, लेकिन हम यहाँ पर अभी सीटेट के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं, ठीक है। टॉपिक हालांकि बहुत ब्रॉड है, लेकिन मैं काम काम की चीज आपको कॉन्सेप्चुअल पढ़ा रहा हूँ जो आपके सिलेबस के अंदर ही रहे, नहीं तो अगर पढ़ाने बैठूंगा तो इस पर जो है सिर्फ काइनेटिक एनर्जी पर दो तीन घंटे का वीडियो बन जाएगा, तो उतना हमें सिलेबस में भी नहीं है और उतना हमें आना भी नहीं है। हम काम की चीजें पढ़ेंगे, फोकस स्टडी करेंगे, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी की बात कर लेते हैं। तो जहां पर कोई चीज चलने लगी उसके अंदर क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी आता है, ठीक है। अब जो है किसी चीज पर फोर्स लगा और डिस्प्लेस होने शुरू हो गई, एक गाड़ी है उसको धक्का मारा आपने, वो चलना शुरू हो गई, उसके अंदर क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। तो अगर कोई चीज रुका है तो उसके अंदर काइनेटिक एनर्जी नहीं होता है। रुके हुए में मोस्टली जो है पोटेंशियल एनर्जी होता है, ठीक है। जीरो भी हो सकता है, ठीक है। कोई चीज ऑब्जेक्ट ऐसे पड़ा लेकिन धनुष को आपने खींच के रखा है, ठीक है, या फिर कार को आपने स्लोप पे जो है रोक के रखा है, ब्रेक मार के रखा है, उसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी है। जैसे आप ब्रेक हटाओगे अपने आप चली जाएगी, धक्का मारने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन काइनेटिक एनर्जी तभी माना जाएगा जब कोई भी चीज चलने लग गई। तो अब देखो, अगर यहाँ पर मैं देखूं यहाँ पर, तो अच्छा एक चीज आप याद रखना कि जो हमारा यूनिट आया पोटेंशियल एनर्जी का, KG metre square per second square, ये पोटेंशियल एनर्जी का, और ये वर्क का जो आया है वो भी KG metre square पर सेकेंड स्क्वायर आया है। और अब हम लोग जब पोटेंशियल एनर्जी को देखते हैं, ये देखो ये हाफ है, यहाँ पर हाफ क्या है, नंबर है, और नंबर का कोई यूनिट नहीं होता है, नंबर यूनिट लेस होता है, ठीक है। One number, two number, three number, ठीक है, ये वो नंबर का कोई यूनिट नहीं होता है। मास है, मास का यूनिट क्या हो जाएगा, केजी। और यहाँ पर वी मतलब वेलोसिटी, ये जो है बेसिकली फाइनल वेलोसिटी है। तो वेलोसिटी का जो यूनिट होता है वो मीटर पर सेकंड होता है, आपको नहीं दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखता हूँ, वेलोसिटी का यूनिट मीटर पर सेकंड होता है। वेलोसिटी क्या है, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, या फिर स्पीड बोलो, speed equal to distance upon time. तो डिस्टेंस मीटर, टाइम सेकंड, तो मीटर पर सेकंड। लेकिन यहाँ पर जो है वी स्क्वायर है, तो अगर वी स्क्वायर कर दूं तो ये मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पर मैं लिख दूंगा मीटर स्क्वायर पर सेकंड स्क्वायर। तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये यूनिट जो कि काइनेटिक एनर्जी का आया, ये यूनिट जो कि वर्क का आया, और ये यूनिट जो कि पोटेंशियल एनर्जी का है, सब सेम है। इसीलिए कहा जाता है एनर्जी ही वर्क है और वर्क ही एनर्जी है, ऊर्जा ही काम है और काम ही ऊर्जा है। अगर आपके अंदर ऊर्जा नहीं होगी तो आप कोई भी काम नहीं कर पाएंगे। तो ये हमारा जो है काइनेटिक पोटेंशियल ये सब हो गया, राइट। तो चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा momentum. Momentum फ्रेंड्स, momentum को मैं थोड़ा आपको ब्रॉड में समझा देता हूं। Momentum होता क्या है? Momentum यानी कि संवेग। अब संवेग क्या होता है, देखो जैसे मान लो मेरे पास एक बंदूक है और बंदूक की गोली होती है। अगर मैं मान लो पिस्तौल है, बंदूक बड़ी चीज हो गई, एक पिस्तौल है, पिस्तौल की गोली इतनी बड़ी होती है और वो गोली को मैं वेइंग मशीन पर रखता हूं। तो अगर वेइंग मशीन मतलब जो मास वगैरह मेजर करती है, जिस पर हम खड़े होकर अपना वेट मेजर करते हैं, अगर आप उस पर रखोगे तो वो आपको जो है कुछ वजन बताएगा, ठीक है, इतना वजन है, मान लो 20 ग्राम है गोली का वजन, या फिर 30 ग्राम है, मान लो 50 ग्राम गोली का वजन है, ठीक है। लेकिन अब अगर उसी बंदूक में मैं गोली को लोड करके उस वेइंग मशीन पर फायर कर दूं तो क्या अभी भी आपको 50 ग्राम मिलेगा? सीधी सी बात है, आप कहोगे सर ज्यादा मिलेगा, ठीक है ज्यादा मिलेगा, लेकिन आप मुझे बताओ एक ही चीज का दो वजन कैसे हो सकता है? वेइंग मशीन तो मेजर करने का काम कर रहा है वजन, तो एक बार उसी गोली का वजन जो है 50 ग्राम आ रहा है, एक बार उसी गोली का वजन जो है 50 किलो हो गया फायर करने पर।
अब कुछ लोग सोच रहे होंगे सर वेइंग मशीन खराब हो जाएगी, कुछ मेजरमेंट नहीं मिलेगा, ठीक है। लेकिन जस्ट इमेजिन करो कि अगर ऐसा हुआ तो, तो क्या एक ही चीज का दो वजन हो सकता है? ऑब्वियसली एक चीज का दो वजन नहीं हो सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो दूसरा केस है, जब फायर किया तो वहां पर जो है उस मास के साथ जो है वेलोसिटी थी। पहले वाले केस में हमने चुपचाप रख दिया था, वेइंग मशीन इसके ऊपर रख दिया, ठीक है, तो उसने दिखाया 50 ग्राम। लेकिन अब मैंने जब फायर किया तो अब उसके पास क्या है, वेलोसिटी है। तो ये वेलोसिटी की वजह से क्या आ गया उसके अंदर, momentum. इसी को हम लोग क्या कहते हैं, momentum, ठीक है। तो momentum का जो फॉर्मूला बनता है इसलिए हमारे पास mass into velocity, P is equal to M V, ठीक है। और इसका जो यूनिट होगा केजी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब देखो यहां पर एम वी है, इसका यूनिट हो गया, ठीक है। तो अब देखो इस पर से क्वेश्चन जो मैंने पहला क्वेश्चन पढ़ा था ना, इसी पर डिपेंड कर रहा है। अब देखो momentum कब ज्यादा होगा, जब मास ज्यादा होगा और वेलोसिटी ज्यादा होगा। तो मास ज्यादा होगा तो भी momentum ज्यादा होगा और वेलोसिटी ज्यादा होगा तो भी momentum ज्यादा होगा। अब यहां पर मान लो मास को मैं कांस्टेंट रखता हूं, अगर मैं मान मास को कांस्टेंट रखूं तो P is equal to a constant into velocity, ठीक है। तो यहां पर कांस्टेंट इंटू वेलोसिटी। अब देखो यहां पर मैं लिख सकता हूं P is proportional to velocity. अगर वेलोसिटी किसी चीज की बढ़ेगी तो उसका momentum भी बढ़ेगा, ठीक है। मास यहाँ पर कांस्टेंट है। अब इसका एग्जांपल ले लो, मान लो दो ट्रक है मेरे पास, ठीक है, दो ट्रक है और दोनों का मास सेम है, लेकिन एक ट्रक का वेलोसिटी ज्यादा है, एक ट्रक का वेलोसिटी कम है। तो जो कम वेलोसिटी कैरी कर रहा है, जो कम स्पीड से चल रहा है, उस ट्रक, ट्रक का momentum भी कम होगा। दूसरा जो ट्रक है जो हाई स्पीड से चल रहा है उसका momentum ज्यादा होगा। ऑब्वियसली कहीं कोलिजन करेगा तो कहीं टकराएगा तो ज्यादा इंपैक्ट देगा वो, ठीक है। तो ये जो है वेलोसिटी बढ़ेगा तो पी भी बढ़ेगा, momentum भी बढ़ेगा, मास बढ़ेगा। मान लो वेलोसिटी कांस्टेंट है, ठीक है। अब मान लो एक ट्रक है मेरे पास, यहां से देखना, मेरे पास एक, एक ट्रक है और एक ऑटो रिक्शा है, दोनों का मास क्या है, अलग अलग है, ठीक है, अलग अलग है, लेकिन वेलोसिटी जो है दोनों का क्या है, वेलोसिटी दोनों का जो है आ, सेम है, ठीक है। तो ऐसे में जिसका मास ज्यादा रहेगा उसी का जो है momentum ज्यादा रहेगा, ठीक है। तो मास ज्यादा, momentum ज्यादा, वेलोसिटी ज्यादा, momentum ज्यादा, ऐसा एक क्वेश्चन है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो, अगर आप ध्यान देखो तो आपको मास इंटू वेलोसिटी दिख रहा है। मास इंटू वेलोसिटी हम देख चुके हैं एक जगह पर, कहां पर देखा है, काइनेटिक एनर्जी पर, half M V square. Kinetic energy को मैं के मान लेता हूं, के डॉट ई नहीं लिख रहा हूं, मान लो सिर्फ के है, मतलब काइनेटिक एनर्जी। तो इसको तो मैं लिख सकता ना half M V into V, V square मतलब क्या, वी इंटू वी, तो ये वी इंटू वी, लेकिन ये एम इंटू वी क्या है, momentum. तो मैं काइनेटिक एनर्जी को क्या लिख सकता हूं, हाफ पी इंटू वी। इसका मतलब ये टू इधर आ जाएगा, तो टू काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, two kinetic energy upon velocity is equal to P, ठीक है। तो ये भी देखो एक momentum का फॉर्मूला बन गया। कहीं पर अगर आप मास नहीं दिया, काइनेटिक एनर्जी दिया है और वेलोसिटी दिया है, तो भी आप जो है वहां से momentum निकाल सकते हैं, ठीक है। अब जैसे देखो यहाँ पर एक और तरीका देखते हैं, एक तो ये वाला हो गया momentum का एक और फॉर्मूला। एग्जाम में ऐसे घुमा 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 के क्वेश्चन पूछेंगे, अगर आप ऐसे पूरा चीजों को तोड़ निचोड़ कर पढ़ेंगे ना तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। नो फ्रेंड्स, अब देखो momentum क्या होता है, P is equal to M V, ठीक है। तो अगर मैं यहां पर P स्क्वायर कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, M स्क्वायर वी स्क्वायर, ठीक है। और यहां पर अगर, अगर मैं यहां पर डिवाइड बाई टू कर दूं दोनों साइड, हम मैथ्स में ऐसा कर सकते हैं, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों तरफ हम क्या कर सकेंगे, करेंगे टू से डिवाइड करेंगे। तो डिवाइड करने में क्या, हमारा जो ओरिजिनल नंबर है, ओरिजिनल जो क्वांटिटी है वो चेंज नहीं होता है। तो देखो यहाँ पर, तो ये जो है पी स्क्वायर बाई टू और ये वन बाई टू लिख सकता हूं, और ये एम स्क्वायर वी स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा अभी, तो इसको मैं थोड़ा और अच्छे से लिखता हूं, half M V square into M. तो अगर आप ध्यान से देखो तो हाफ एम वी स्क्वायर ये क्या बन जाएगा, काइनेटिक एनर्जी। तो पी स्क्वायर बाई टू और ये एम को इधर ला दो तो ये हो जाएगा काइनेटिक एनर्जी। ये एक और फॉर्मूला हमारे पास आ गया, P square upon two M equal to kinetic energy. तो इसका मतलब हम मैं लिख सकता हूं P square equal to two M into two times mass into kinetic energy. मतलब पी क्या हो जाएगा, under root two time mass into kinetic energy. ये एक और फॉर्मूला आपके पास हो गया, इस पर जो क्वेश्चन आपके पास आपके एग्जाम में आता है। तो काइनेटिक, तो momentum हमारे पास कितना फॉर्मूला हो गया, तीन हो गया, एक जो मैंने पहले लिखाया था और एक एम वी और एक काइनेटिक एनर्जी टर्म में। तो जहां पर काइनेटिक एनर्जी दिया हो, momentum दिया हो, वहां पर जो है ये आपको, जैसे देखो अब ये सीटेट का जो क्वेश्चन है, ठीक है, क्वेश्चन देखो क्या दिया है यहाँ पर, Two bodies of masses m1 and m2 have equal kinetic energy. If p1 and p2 are their respective momentum, then ratio p1 is to p2 is equal to, ठीक है, तो ये जो है p1 is to p2 kinetic energy है, तो root m1 into m2 आपका जो है ये आंसर हो जाएगा थर्ड वाला, ठीक है, बिकॉज यहाँ पर देखो तो ये रूट, अब काइनेटिक एनर्जी सेम है तो P1 upon P2 कर लो, तो यहाँ पर जो है root m1 is to m2 हो जाएगा। चलो मैं आपको एक बार समझा देता हूँ क्वेश्चन। तो P1 क्या हो जाएगा, root two M one into kinetic energy पहले वाले बॉडी का, दूसरे का P2 root two M two, तो ये दो क्वांटिटी हमारे पास आ गया। इन दोनों का हमें क्या लेना है, रेशियो लेना है, बस रेशियो ले लो, आंसर आपका आ जाएगा। सीटेट क्या, सीटेट में आया हुआ क्वेश्चन है देखो, तो ये हो जाएगा P1 upon P2, तो ये हो जाएगा root two M one into kinetic energy divided by root two M two into kinetic energy, therefore P one by P two equal to एक रूट में आ जाएगा two M one into kinetic energy divide by two M two, two two cancel हो गया काइनेटिक एनर्जी, तो आपको मिलेगा क्या P one upon P two equal to M one by M two with root, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो इसलिए जो है ऐसे पढ़ेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। आज हम लोग इतना ही करेंगे momentum, इसके बाद हम लोग हीट एनर्जी और क्लिनिकल थर्मोमीटर, लाइट टॉपिक करेंगे, इसी चीज को आगे लेके चलेंगे, ठीक है। तो अभी कल हमारा एक क्लास होगा, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं, सीटेट की तैयारी कर रहे हैं, तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you and bye.